आज की इस दुती कक्षा में आप सबी का स्वागत अवं अभिनन्न, आज हम अभिक्यान शाकुंतलं के प्रथम अंक में नांधी पाट के रूप में मंगला चरण प्रस्तूत करते हुए महाकवी कालिदास के पहले श्रोक का अध्यन करेंगे। यया प्राणीनाह प्राण वंत्रहा प्रतक्षाभी प्रपन्नस्तू तनुभी अवतू वस्ताभि रिश्टाभी रीशह। प्रतम श्लोक में देखें मैं आपको अनुवय के साथ में इसके शब्दों का अर्थ बताते हुए इसकी अनुवाद करवाती हूँ। स्रुष्टी स्रस्टुर आध्या स्रश्टु आध्या श्रष्टी अर्थात जो प्रह Central की पहली स्रिष्टी है वहति विदी han अर्थात पहली स्र Anytime अर्था पैंने अर्थात जल्ड Springs भावान, 극पम की रह पीम एगनिय सामगरी को वहन करती है या देवताओं तक पहुचाती है या चाहोतरी और जो यजमान स्वरूपा है ऐसी अगनी माइमूर्ति या द्वय कालम विध्धत्त है और जो दो कालों में अर्थाद समय को दो घागों में बाढती है ऐसी सूर्य और चंद्र मैं मूर्ती शुरुती विशय गुणा या और जो जिसका शुरुती शब्दी ही जिसका गुण है ऐसे आश्रय भूत यहाँ विश्वम व्याप्य स्थिता जो संपूर संसार को व्याप्त करके स्थित है ऐसी आकाश मैं मूर्ती भगवान शंकर की आकाश मैं मूर्ती याम आहू सर्व बीज प्रकर्ति विती और जो सर्व बीज प्रकर्ति विती अर्थात सभी बीजों का या अनादी जो बीज होते हैं उसके उत्पत्ति का स्थान है कहा गया है ऐसी प्रत्वी मैं मूर्ति यया प्राणिना प्राण वनता है और जिसको धारन करके प्राणी प् और इस प्रकार से प्रत्यक्षाभी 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 इस प्रकार से उनके द्वारा प्रत्यक्ष दिखाई देने वाले भगवान शिव की के रूप में इन तनुभी अश्टाभी तनुभी प्रत्यक्षाभी इस प्रत्यक्षाभी इस प्रत्यक्षाभी इ एसे भगवान इशहा वहा अवतू तुम्हारी क्या है रक्षा करें प्रस्तुत श्रोक में भगवान शंकर की आठ मूर्तियों का वर्णन अश्ट मूर्ति भगवान शंकर का वर्णन किया गया है और वे अश्ट मूर्ति जो है वो जल रूप में वह और अगनी रूप में होत आकाश रूप में है इसी प्रकार से वह प्रत्वी रूप में है और वायू रूप में है इन आठ नूर्तियों के रूप में जो भगवान शंकर है वे अब सभी आप सबकी अर्थात नाटक को देखने वालों की और जो नाटक खेल रहे हैं उनकी सबकी रक्षा करें इस पद म इसको नांदी के रूप में भगवान महाकवी कालिदास ने प्रस्तुत किया है, नांदी का सहित्य शास्त्र में नांदी के लिए कहा जाता है नंदेयती इती नांदी अर्था जिसको सुन करके देवता लोग प्रसंद होते हैं वो नांदी कहलाती है, इसी प्रकार से महाकवी प्रस्तु श्लोक को आशिर्वादात्मक रूप में प्रस्तुत किया है इसमें शुरुती विशय गुणा यस्या सहा इसमें समास है और इसी तरह से प्राणी नहां प्राण वनता ये जो दो शब्द है इसमें भी पुनुरुक्ता भास अलंकार है तथा स्त्रगधरा छंद इ हैं धन्यवा